तो हेलो दोस्तों, आइए स्वागत है आप सभी का अपना इस YouTube channel GNV study center में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Reasoning की बहुत ही ज़बरदस्त धमाकेदार क्वेश्चन की दोस्तों, जो काफ़ी बार एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है दोस्तों। इतना ना ज़बरदस्त लॉजिक से बताएंगे वीडियो में, अगर आप लोग लास्ट तक बने रहिएगा तो कोई भी सवाल में डाउट नहीं रहेगा दोस्तों। क्वेश्चन आपके सामने है, क्वेश्चन को अगर सही से समझ लीजिएगा, कोई भी क्वेश्चन हो तो हम बनाएंगे तो आसानी से आप समझ जाइएगा। आइए देखते हैं, क्वेश्चन को चालू करते हैं। क्वेश्चन आपके सामने यहाँ पर है। पहला क्वेश्चन है, नीचे दी गई कुछ श्रृंखला में गलत संख्या को ज्ञात करें। श्रृंखला दिया गया है यहाँ पर, इसमें से गलत जो संख्या है वो आपको क्या करना है, चेक करना है, गलत संख्या को ढूंढना है दोस्तों। तो श्रृंखला क्या दिया है उसको देखिए, क्वेश्चन को पहले अच्छे से समझते हैं, उसके बाद सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं। देखिए यहाँ पर श्रृंखला दिया है, चौवालीस दिया है, यहाँ पर छियासठ दिया है, बाईस दिया है, तैंतीस दिया है, ग्यारह दिया है, इक्कीस पॉइंट पाँच दिया है, पाँच पॉइंट पाँच दिया है। दोस्तों इसमें गलत संख्या को क्या करना है, आपको ज्ञात करना है। ऐसे देखिएगा तो क्वेश्चन देखने में थोड़ा टफ लग रहा है, क्वेश्चन टफ है, लेकिन हम जिस लॉजिक से बताएंगे आप लोग एकदम एक से दो सेकंड में गर्दा उड़ाइएगा दोस्तों। हौसला को मजबूत रखना चाहिए, अगर हौसला को मजबूत रखिएगा तो कोई भी लक्ष्य आप हासिल आराम से कर सकते हैं दोस्तों। देखिए यहाँ पर दिया है चौवालीस दिया है, फिर छियासठ दिया है, बाईस दिया है, तैंतीस दिया है, ग्यारह, इक्कीस पॉइंट पाँच और पाँच पॉइंट पाँच। ऐसे अगर ज्ञात कीजिएगा तो थोड़ा सा लगातार क्रम में देखिएगा तो बहुत समय लग जाएगा और सॉल्व भी नहीं होगा। तो क्या करते हैं, पहले क्वेश्चन को ध्यान से ज़रा देखिए, उसके बाद आप लोग आसानी से समझ जाइएगा। बार बार S S C C G L में इस टाइप के क्वेश्चन और ग्रुप डी के भी एग्जाम में बार बार आते हैं दोस्तों। देखिए यहाँ पर चौवालीस हैं, अगर इसके बाद वाले संख्या को छोड़ करके इस चौवालीस का रिलेशन इससे चेक देखा जाए और फिर इस संख्या को छोड़ करके एक संख्या गैप करके फिर इस बाईस का रिलेशन इस संख्या से देखा जाए, फिर यहाँ पर गैप करके इसे ग्यारह का रिलेशन इस संख्या से देखा जाए तो आपका रिलेशन आसानी से मिल जाएगा दोस्तों, और आप लोग समझ जाइएगा और आपका आंसर भी आ जाएगा। देखिए यहाँ पर चौवालीस हैं, अगर चौवालीस को हाफ कर दिया जाए, आधा कर दिया जाए तो कितना होगा, बाईस होगा, कोई दिक्कत नहीं। अगर इस बाईस को हाफ कर दिया जाए, आधा कर दिया जाए तो कितना होगा दोस्तों, एक संख्या को छोड़ करके ग्यारह होगा। फिर यहाँ से एक संख्या को छोड़िए और यहाँ पर आइए, ग्यारह का हाफ कीजिएगा तो पाँच पॉइंट पाँच होगा। यहाँ से चौवालीस के बाद एक संख्या को गैप कीजिए, उसके बाद दूसरा तीसरा जो संख्या है उससे रिलेशन पहले वाली संख्या को बनाइए तो चौवालीस का हाफ है, इसका हाफ अगर कीजिएगा एक संख्या को छोड़ करके तो ग्यारह हो गया। यहाँ से फिर एक संख्या छोड़ करके ग्यारह का रिलेशन बनाइएगा तो पाँच पॉइंट पाँच आ गया, यानी ग्यारह का हाफ पाँच पॉइंट पाँच, सबका हाफ किया है दोस्तों, देख लीजिए यहाँ पर। अब आइए यहाँ पर जो जो हम लोग संख्या छोड़े थे उसका रिलेशन क्या है ज़रा देख लिया जाए। और यहाँ पर क्या है, सिक्सटी सिक्स है। छियासठ का अगर हाफ किया जाए तो कितना होगा, तैंतीस होगा। क्या होगा, तैंतीस। तो यहाँ पर तैंतीस दिया है, कोई दिक्कत नहीं। अगर तैंतीस का हाफ किया जाए तो कितना होगा, तैंतीस का अगर हाफ किया जाएगा तो सोलह पॉइंट पाँच होगा। कितना होगा, सोलह पॉइंट पाँच। लेकिन यहाँ पर दिया है क्या, यहाँ पर तो दिया है इक्कीस पॉइंट पाँच, इक्कीस पॉइंट पाँच दिया है, इक्कीस पॉइंट पाँच तो नहीं होना चाहिए, तब तो आपका रिलेशन बनेगा। तो इक्कीस पॉइंट पाँच दिया है तो गलत दिया है, तो इक्कीस पॉइंट पाँच आपका आंसर तो होगा नहीं। यहाँ पर यही संख्या गलत दिया है। यहाँ पर क्या होना चाहिए, तैंतीस का हाफ कीजिएगा तो सोलह पॉइंट पाँच होना चाहिए। तो सोलह पॉइंट पाँच यहाँ पर नहीं दिया है। गलत संख्या ज्ञात करने के लिए आपसे बोला था, तो गलत संख्या कौन सी हो जाएगी, गलत संख्या इसमें से, तो गलत संख्या अगर आप देखिएगा तो गलत संख्या दोस्तों आपका कौन सा हो जाएगा, इक्कीस पॉइंट पाँच। यहाँ पर इक्कीस पॉइंट पाँच नहीं होना चाहिए, यहाँ पर क्या होना चाहिए, सोलह पॉइंट पाँच होना चाहिए। तैंतीस का हाफ कीजिएगा तो कितना होगा, सोलह पॉइंट पाँच। तो यही गलत दिया है। ये सब तो सही था, ये सही था, ये भी सही था, और ये इधर इक्कीस पॉइंट पाँच के छोड़ करके जो भी संख्या है क्या है वो सही है। तो आपका सोलह इक्कीस पॉइंट पाँच गलत है। गलत संख्या को ज्ञात करना है, यहाँ पर क्या होना चाहिए, सोलह पॉइंट पाँच, तो गलत संख्या इक्कीस पॉइंट पाँच आपका हो जाएगा। ये सब अपने अपने स्थान पर क्या है, सही है। अब आइए बढ़ते हैं, यहाँ पर अठारह पॉइंट पाँच था, तो आगे बढ़ते हैं, देखते हैं श्रृंखला में तो ये संख्या अठारह पॉइंट पाँच नहीं था, इसलिए ये यहाँ पर दिया है तो ये भी गलत है। श्रृंखला में के पूछा था कौन सा संख्या गलत है, तो इक्कीस पॉइंट पाँच हो जाएगा। अब चलिए बढ़ते हैं आगे, देखते हैं दो नंबर क्वेश्चन को। चलिए यहाँ पर देखिए दो नंबर क्वेश्चन है आपके सामने दिया है, नीचे एक अनुक्रम दिया गया है, इस अनुक्रम का अगला संख्या क्या होगा। क्वेश्चन को पहले समझिए, देखिए, उसके बाद यहाँ पर अनुक्रम को देखा जाएगा। नीचे एक अनुक्रम दिया गया है, इस अनुक्रम का अगला संख्या क्या होगा। अनुक्रम क्या दिया गया है, दो, दो के बाद तीन दिया गया है, तीन के बाद आठ दिया गया है, आठ के बाद तिरसठ दिया गया है, उसके बाद अगली वाली संख्या ज्ञात करना है। तो आपको देखना है कि यहाँ पर रिलेशन क्या है, कैसे क्वेश्चन मार्क जो दिया है यहाँ पर कौन सी संख्या बैठेगी इस रिलेशन से। तो चलिए दो के बाद तीन दिया है, तीन के बाद आठ, आठ के बाद तिरसठ, तिरसठ, तिरसठ के बाद आपको ज्ञात करना है। तो ज़रा देखिए इसमें एक प्लस किया है, उसके बाद पाँच प्लस किया है, उसके बाद फिर कुछ प्लस किया है। अब आपको क्या प्लस करना पड़ेगा कि यहाँ पर संख्या आ जाए, लेकिन उस तरीका से अगर सोचिएगा तो ये कभी नहीं बन पाएगा। यहाँ पर देखिए क्या किया है, दो का वर्ग कितना होता है, दो का वर्ग क्या होता है, चार होता है। चार में अगर एक को घटाइएगा तो कितना होगा, तीन होगा, कोई दिक्कत नहीं। जो यहाँ पर संबंध बन रहा है वही संबंध यहाँ पर भी चेक कर लिया जाए। दो का वर्ग चार, चार से एक कम तीन है। यहाँ पर तीन का वर्ग कीजिएगा तो नौ होगा, नौ से एक कम आठ होता है, कोई दिक्कत नहीं।
हो जाएगा। आठ का वर्ग कितना होता है? चौंसठ होता है। चौंसठ में एक कम तिरसठ, कोई दिक्कत नहीं। अब यहाँ पर तिरसठ का वर्ग कीजिएगा तो कितना होगा? तिरसठ का अगर वर्ग कीजिएगा तो आपका हो जाएगा कितना? तिरसठ है तो उनचालीस सौ उनहत्तर, उनचालीस सौ उनहत्तर होता है तिरसठ का वर्ग। तो तिरसठ का वर्ग करके एक अगर घटाइएगा तो उनचालीस सौ उनहत्तर में एक घटाइएगा तो उनचालीस सौ कितना आ जाएगा? अड़सठ आएगा। तो यहाँ पर उनचालीस सौ अड़सठ होना चाहिए। उनचालीस सौ अड़सठ किस ऑप्शन में है? उनचालीस सौ अड़सठ देख लीजिए, उनचालीस सौ अड़सठ यहाँ पर बी ऑप्शन में है, तो बी आपका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। एक बार फिर से समझ लीजिए अगर नहीं समझे होंगे तो। देखिए यहाँ पर दो के बाद तीन दिया है, यानी दो का वर्ग कितना होता है? चार होता है, चार से एक कम दिया है। तीन का वर्ग नौ होता है, नौ से एक कम दिया है। आठ, आठ का वर्ग कीजिएगा तो चौंसठ होगा, चौंसठ का एक कम तो तिरसठ हो जाएगा। तिरसठ का वर्ग कीजिएगा तो उनचालीस सौ उनहत्तर होगा, इसमें से एक घटाइएगा तो उनचालीस सौ अड़सठ हो जाएगा। तो यही आपका राइट आंसर हो जाएगा। अनुक्रम का अगला संख्या यही होगा उनचालीस सौ अड़सठ। तो दोस्तों इस टाइप के क्वेश्चन बहुत ही लाजवाब हैं, बार बार एग्जाम में देता है और सीधे सीधे आप सोचिएगा तो नहीं सॉल्व हो पाएगा। तो हम उम्मीद करते हैं कि जो भी हम लॉजिक बता रहे हैं यहाँ पर, वो मेथड बता रहे हैं आसानी से आप लोग समझते होंगे। अगर इसके बाद कोई दिक्कत होगा तो कमेंट बॉक्स में बताइएगा दोस्तों, उसका हम ज़रूर सॉल्यूशन बताएंगे। चलिए बढ़ते हैं, देखते हैं। आप चाहे तो स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। देखते हैं अगला क्वेश्चन। चलिए तीन नंबर क्वेश्चन को देख लेते हैं। बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन है दोस्तों। एक अनुक्रम दिया गया है जिसमें एक पद रिक्त है। दिए गए विकल्पों में से सही विकल्प चुने जो दिए गए अनुक्रम को पूरा करे। एक अनुक्रम दिया गया है जिनमें एक पद रिक्त है। दिए गए विकल्पों में से सही विकल्प चुने जो दिए गए अनुक्रम को पूरा करे। यहाँ यानी यहाँ पर विकल्प दिया गया है जो इस अनुक्रम को पूरा करेगा। यहाँ, यहाँ और यहाँ। इसके बाद कौन सी संख्या आएगी, यहाँ पर अक्षर कौन सा आएगा। बी एफ जे हैं, सी जे सी जी के हैं, डी एच एल हैं। उसके बाद खाली स्थान जो क्वेश्चन वर्ड दिया है, यहाँ पर कौन सा अनुक्रम होगा जो इसको फॉलो करे, इसके बाद आए यहाँ पर। तो देखिए कोई दिक्कत नहीं, यहाँ पर आप चाहे तो ये रिलेशन अनुपात के चिन्ह लगा सकते हैं। अब आप यहाँ पर ज्ञात कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, या छोड़ भी सकते हैं। यहाँ पर बी है, एफ है, जी है। अगर ऐसे चेक कीजिएगा नंबरिंग करके तो हो सकता है कि आंसर आ भी सकता है, नहीं भी। तो थोड़ा थोड़ा सा देखिए यहाँ पर क्वेश्चन जो यहाँ पर अक्षर दिया है उसको अगर ध्यान से देखा जाए तो देखिए यहाँ पर बी है, उसके बाद क्या है, सी है, यानी बी के बाद सी, सी के बाद डी, यानी लगातार हैं।
बी सी डी, उसके बाद यहाँ क्या हो सकता है, बी सी डी, उसके बाद ई हो सकता है, क्या ई, जो रिलेशन है सबका लगातार वो यहाँ पर ई हो जाएगा, बी सी डी ई, कोई दिक्कत नहीं। उसके बाद एफ है तो फिर इसके दूसरा संख्या क्या है, एफ जी, उसके बाद एच है दूसरा संख्या, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, F G H I, I यहाँ पर हो जाएगा लगातार, कोई दिक्कत नहीं। फिर यहाँ से देखिए जे के एल, तो यहाँ पर एम हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। जो यहाँ पर रिलेशन है शायद आप लोग समझ गए होंगे, देखिए लगातार में दिया है बी सी डी, उसके बाद ई हो जाएगा, एफ जी एच आई हो जाएगा, जे के एल, उसके बाद एम हो जाएगा। तो देख लीजिए यह रिलेशन यहाँ पर संख्या आ रहा है E I M, E I M, ये ऑप्शन पहला ही ऑप्शन में है, तो यही आपका सही हो जाएगा दोस्तों। तो इस टाइप के क्वेश्चन देता है, कम समय में बनाना पड़ता है, तो आप डायरेक्टली चेक कीजिए कि शायद पहला संख्या के बाद जो संख्या दिए हैं उसके साथ कोई रिलेशन बनता होगा, तो उसी हिसाब से आप चेक कर सकते हैं। तो हम उम्मीद करते हैं कि आप समझ गए होंगे। चलिए बढ़ते हैं, इसके बाद देखते हैं अगला क्वेश्चन। चार नंबर क्वेश्चन है दोस्तों आपके सामने, नीचे दी गई समरूपता के आधार पर दिए गए विकल्पों में से सही नहीं दी गई संख्या ज्ञात करें। इस बार नहीं दी गई संख्या आपसे पूछा है। क्वेश्चन को पहले पढ़िए फिर से। नीचे दी गई समरूपता के आधार पर दिए गए विकल्पों में से नहीं दी गई संख्या ज्ञात करें, यानी यहाँ पर जो नहीं दिया गया है संख्या वो इस विकल्प में से कौन सी संख्या होगी। बाईस है, उसके बाद क्या है बारह है, यानी बाईस का संबंध जो बारह से है वही संबंध एक सौ आठ का आना चाहिए जो खाली स्थान है। या आप बारह का इससे भी दूसरा संख्या का तीसरी से और पहले के चौथे से भी निकाल सकते हैं। तो यहाँ पर पहले जो बाईस का संबंध बारह से है वो देख लेते हैं यहाँ पर कि एक सौ आठ का संबंध खाली स्थान वाली संख्या जो क्वेश्चन वर्ड के स्थान पर है आ रहा है कि नहीं, उसके बाद चेक किया जाएगा। तो बाईस का रिलेशन जो बारह से बन रहा है तो क्या यहाँ पर रिलेशन है, थोड़ा इसको पहले चेक कर लिया जाए। तो बाईस का रिलेशन बारह है, यानी ग्यारह का आधा कितना होगा, बाईस का आधा कितना होगा ग्यारह, ग्यारह तो नहीं है लेकिन उससे ज़्यादा एक है। बाईस का हाफ कीजिएगा तो ग्यारह होगा, तो उससे एक ज़्यादा यानी बारह है। तो यही रिलेशन यहाँ पर भी चेक कर लीजिए। एक सौ आठ का हाफ कितना होगा, तो एक सौ आठ का हाफ चौवन होगा, चौवन से एक ज़्यादा यानी पचपन है ऑप्शन में है, यहाँ पर किस ऑप्शन में, बी ऑप्शन में है पचपन। तो यही आपका यहाँ पर क्वेश्चन मार्क के जगह पर क्या हो जाएगा फिफ्टी फाइव यानी पचपन हो जाएगा। यही आपका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। अगर रिलेशन नहीं बनता तो दूसरी संख्या का तीसरे से और फर्स्ट वाली को लास्ट वाली से देखा जाता, लेकिन यहाँ पर आंसर आ गया, रिलेशन मैच कर जा रहा है, तो यह आपका राइट, राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। तो हम उम्मीद करते हैं कि आप लोग समझते होंगे आसानी से। चलिए बढ़ते हैं, देखते हैं इसके बाद वाली क्वेश्चन क्या है उसको।
दोस्तों अगला क्वेश्चन आपके सामने है। यहाँ पर नीचे चार अक्षर युग्म दिए गए हैं, नीचे चार अक्षर युग्म दिए गए हैं जिनमें से तीन किसी प्रकार से समान है और एक भिन्न है। कौन सा अक्षर अन्य से भिन्न है? यानी जो यहाँ पर चार अक्षर दिया गया है इनमें से क्या है, तीन किसी न किसी प्रकार से क्या है, एक जैसा है, समान है, और एक क्या है, भिन्न है। तो कौन सा भिन्न है और कौन तीन गो कौन एक समान है, आपको क्या करना है, ज्ञात करना है। तो देखिए इस टाइप के क्वेश्चन दोस्तों बार बार एग्जाम में देता है, अगर सही से नहीं समझिएगा तो बहुत दिक्कत होता है दोस्तों। यहाँ पर लॉजिक क्या है, क्या हम लॉजिक से बता रहे हैं, थोड़ा उसको पहले ध्यान से देखिए। क्वेश्चन अगर सही से समझ गए होंगे तो आसानी से आप लोग सॉल्व किया जाएगा, तो समझिएगा। तीन गो एक समान है और क्या है, एक गो भिन्न है, कौन सा भिन्न है उसको आपको क्या करना है, ज्ञात करना है। तो थोड़ा सा पहले देखिए अक्षर पैटर्न क्या है, उसके बाद इसको सॉल्व किया जाएगा। यहाँ पर पहला ऑप्शन में क्या है, जे है, जे के बाद क्या है, के, उसके बाद एम, यानी जे के एम है। उसके, उसके बाद बी ऑप्शन में C D G U V Y N O R, यानी यहाँ पर जे के बाद के है, के के बाद एल, उसके बाद एम होता है। यानी लगातार से एक लास्ट वाली संख्या क्या क्या है, एगो अक्षर को गैप करके डाला है, जे के एल होना चाहिए तो एम दिया है, कोई दिक्कत नहीं, यानी एगो संख्या यहाँ पर गैप करके दिया है एम, लगातार नहीं दिया। जे के दो गो तो लगातार दिया है लेकिन एगो संख्या गैप करके एम दिया है। यहाँ पर क्या है, सी डी, ये तो दो गो संख्या लगातार हैं, तो सी डी उसके बाद क्या होना चाहिए, ई, आ उसके बाद एफ होना चाहिए। तो यहाँ पर ई के बाद एफ नहीं दिया है, जी दे दिया है, यानी सी डी के बाद ई एफ गैप दिया है, उसके बाद जी दे दिया है, यानी यहाँ पर दो संख्या को गैप किया है। सी ऑप्शन में देख लेते हैं, यहाँ पर यू भी लगातार दिया है, यू भी, उसके बाद यू भी, उसके बाद X Y, U V W X, W X, यानी दो संख्या यहाँ पर भी गैप किया है, वाई दे दिया है। यू भी के बाद डब्ल्यू एक्स, दो संख्या यहाँ पर गैप किया है तब वाई दिया है, यहाँ पर दो संख्या गैप किया है तब वाई दिया है। लगातार यू भी, लगातार सी डी, जे के, लगातार के बाद एक गैप, लगातार के बाद दो गैप, लगातार के बाद यहाँ पर भी दो गैप, उसके बाद यहाँ पर एन ओ, यहाँ पर एन ओ दिया है, उसके बाद आर दे दिया है, तो कितना के गैप है, एन ओ, उसके बाद गैपिंग कितना है यहाँ पर थोड़ा देख लिया जाए। तो यहाँ पर भी एन ओ के बाद पी क्यू, उसके बाद आर होगा, तो पी क्यू यानी दो संख्या यहाँ पर भी गैप किया है, उसके बाद आर दिया है, एन ओ पी क्यू तब आर होता है, तो दो संख्या यहाँ पर भी गैप। तो अब आप यहाँ चारों ऑप्शन में देख सकते हैं कि तीन गो किसी न किसी प्रकार से एक समान है और एक भिन्न है। तो यहाँ पर लगातार दो के बाद एक गैप, लगातार दो, दो गो संख्या के बाद दो गैप, लगातार दो संख्या के बाद दो गैप, लगातार दो के बाद दो गैप, यानी इसमें एक गैप है तो यही भिन्न संख्या हो जाएगी दोस्तों। तो यही आपका ए आंसर हो जाएगा।
तो हम उम्मीद करते हैं कि दोस्तों आप लोग आसानी से समझ गए होंगे। अगर वीडियो अच्छा लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है, अच्छा नहीं लगे तो डिसलाइक और डिलीट करना है। तो चलिए इस उम्मीद के साथ हम मिलेंगे इसके बाद वाले वीडियो में। दोस्तों जय हिंद।